<clears throat> Now last topic, that is transgenic technology. With the help of transgenic technology how we can form transgenic animals. कैसे हम लोग इस टेक्निक को अप्लाई करके ट्रांसजेनिक एनिमल का फॉर्मेशन करते हैं। सबसे पहले आइए कि ट्रांसजेनिक एनिमल कहते किसको हैं, इसमें क्या डिफरेंस है in general normal animals and transgenic animals. तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स जो है इसमें मेनली आपका ट्रांसजेनिक, it means कि ट्रांस ट्रांसफ़र, जेनिक जीन, जीन को ट्रांसफ़र किया जा रहा है। और किस टाइप के जीन को, जीन तो ट्रांसफ़र इन नेचुरल वे में भी होते हैं, first generation to next generation, but in this case changed genetic gene becomes changed and then transfer into the new generation, transfer into the embryos, transfer into the ovum, either gametes. Then the animals will be formed by changed or altered genetic material. तो इस तरह से जो जी आपके एनिमल्स का जो फॉर्मेशन होगा उसे कहते हैं transgenic animals. So a transgenic animals develops from a genetically altered gametes. उसके जो गैमेट्स, आप लोग गैमेट का फॉर्मेशन पढ़ चुके हैं oogenesis में, स्पर्मेटोजेनेसिस में, male gametes and female gametes. उस गैमेट्स में ही अगर उसके जीन को चेंज कर दिया जाए, फॉर सपोज अपने ही जीन को आप लोग ले लीजिए, हम लोगों का जो ओवा है या स्पर्म है, इसके अंदर आपके न्यूक्लियस हैं, इस न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स हैं, उस क्रोमोसोम्स पे आपके जीन लगे हैं। अब उस जीन को ही अगर चेंज कर दिया जाए, यहाँ ओवा, ओवा को लेके और इसके जीन में चेंजेस ला दें, तो जब ये दोनों आपके फ्यूज होंगे तो यहाँ पे जो हमारा ये जायगोट बनेगा उसमें कुछ चेंजेस आपको दिखेंगे। इस तरह का काम कहाँ पे किया जा रहा है, यहाँ पे इस तरह का काम, काम हमारे एनिमल्स में फ्रॉम फ़िश से लेके मैमल्स तक सारे में चेंजेस, जहाँ हमको जिस एनिमल से उसके जीन में चेंज लाके उससे हमें प्रोडक्ट्स लेना है, कलेक्ट करना है। प्रो-, प्रोडक्ट्स जैसे आप पहले काव को ही ले लीजिए कि का-, काव के जीन में चेंजेस लाए जाते हैं। जितने भी फार्मिंग वाले हैं आपके लाइव स्टॉक जो फार्मिंग में कैटल्स हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा उसके स्किन से, उसके फैट से और ड्रग्स वगैरह का फॉर्मेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा जैसे इंसुलिन का प्रोडक्शन हम यहाँ से जीन ले लें और उस, उस जीन में जीन को चेंज करके हम लोग इंसुलिन का प्रोडक्शन करें, हार्मोन्स का प्रोडक्शन, ग्रोथ हार्मोन्स, ये सब जो हार्मोन्स हम लोग बाहर से ले रहे हैं, थायराइड के लिए जो हम लोग ड्रग ले रहे हैं, टैबलेट्स ले रहे हैं, तो इस तरह के जितने भी इंटरफेरॉन का प्रोडक्शन मेनली प्रोटीन इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा आपका इस तरह के चेंजेस लाए गए हैं। तो ये सारे चेंजेस जो हैं इससे जो एनिमल्स बन रहे हैं, और जैसे फ़िश वगैरह है, फ़िश भी आप देखिए बहुत वैरायटीज़ हैं उनके, बहुत कम टाइम में ही वो क्या कहते हैं ब्रीड करना, उनका टाइमिंग जो है लाइफ स्पैन वो उसका कम होना, या बहुत जल्दी जल्दी ब्रीड करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कमर्शियल लेवल पे पॉपुलेशन हम लोगों का इतना ज़्यादा है तो वहाँ पे उनको प्रोडक्ट, प्रोडक्ट भी ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल करवा सके। तो उसके लिए जीन में चेंजेस जो सिचुएशन के अकॉर्डिंग क्या-क्या चेंजेस हम ला सकते हैं से उसमें जीन में, और उससे बाई प्रोडक्ट्स का करना, इकट्ठा करना, तो ये सारे आपके आ जाएंगे। ये कि इस तरह से, अ, सेल्स में चेंज करना या गैमेट में चेंज करना, तो उससे हम लोग ट्रांसजेनिक एनिमल का फॉर्मेशन करते हैं। So a transgenic animal develops from a genetically altered gametes और फर्टिलाइज्ड ओवम। Now ये टर्म जो है, the term transgenic was coined by Gordon and Ruddell in 1981। तो ये 1981 में आपका इन दोनों साइंटिस्ट ने, गॉर्डन एंड रडल ने सबसे फर्स्ट टाइम ट्रांसजेनिक जो नाम दिया उन्होंने दिया था वो 1981 में। ऐसे भी 1970s के बाद ही हमारा सारा ये स्टार्ट हुआ है। जितने भी मैनिपुलेशन है, जेनेटिक मैनिपुलेशन जो है 1970s के बाद ही, बाद ही ये स्टार्ट हुआ है।
So transgenic technology permits rapid introduction of new traits. अब जब हम लोग उसके जीन में चेंज लाएँगे तो हमारा जो प्रोडक्ट आएगा उसके कैरेक्टर में भी चेंजेस आएँगे। So rapid introduction of new traits, new characters का रैपिडली आपका चेंजेस होंगे, इंट्रोड्यूस होते चले जाएँगे। और इससे होंगे क्या, improvement in livestock has already given good results for increased milk production in cattles. Improvement है लाइव स्टॉक, जो लाइव स्टॉक जो फार्मिंग में जितने भी एनिमल्स, पिग, गोट, कैमल्स ये सब आते हैं, सारे आ जाएँगे आपके लाइव स्टॉक में जिसकी फार्मिंग की जाती है, हॉर्स ये सब, तो इनमें भी इम्प्रूवमेंट होगा और इसका एक गुड रिजल्ट है for increase milk production in cattles, increase growth rate of livestock, जो आपका लाइव स्टॉक में है उनका भी ग्रोथ रेट जो है वो इंक्रीज हो कर, करना, इस तरह से जीन में चेंजेस ला के, ठीक है, लाइव स्टॉक में। And fishes, fish comma production of valuable proteins in large quantity, proteins का आपका प्रोडक्शन लार्ज क्वांटिटीज में, जिसको प्रोटीन इंजीनियरिंग भी कहेंगे, जैसे अभी हम लोग इंसुलिन को देखें। So large quantities in milk, urine and blood of livestock, जो लाइव स्टॉक है उसके यूरिन का भी यूज़ है, यूरिन से भी बहुत तरह के ड्रग्स वगैरह का फॉर्मेशन है, ब्लड से, ब्लड से भी से, उस ब्लड में भी चेंजेस ला के बहुत सारी चीज़ें इनके इस इन फ्यूचर और इस पर बहुत सारे रिसर्च चल भी रहे हैं। तो इन सब का प्रोडक्शन इस तरह से, wool production in transgenic sheep, अब शीप में ऊल का प्रोडक्शन एक नेचुरल है और जब उसके जीन में चेंजेस लाके तो उसमें वैरायटी आपके ऊल के भी वैरायटी आपके चेंज हो जाते हैं, बहुत फास्ट आपका प्रोडक्शन हो, इस तरह के शीप के, के भी जीन में चेंजेस जब ला के जब प्रोड्यूस कराते हैं तो उस तरह के शीप को ट्रांसजेनिक शीप बोलेंगे। तो ये सब इसके मेरिट्स हैं कि क्या-क्या इम्प्रूवमेंट आपके Transgenic technology से क्या-क्या हमें इम्प्रूवमेंट हो रहे हैं। Now the first transgenic animal were produced in 1981 by Ralph Brinster and Richard Perlmutter. ये दोनों आपके साइंटिस्ट हैं, Ralph Brinster and Richard Perlmutter, ये दोनों 1981 में फर्स्ट आपका उन्होंने ट्रांसजेनिक एनिमल बनाया था। और ये कि, इस, किस पे इस पे काम था मेनली, यहाँ ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन को इंट्रोड्यूस किया गया। ये जीन जो है रैट से ये ग्रोथ हार्मोन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है कि हर कैरेक्टर के लिए जीन रिस्पॉन्सिबल, आप जानते हो कि जीन जो कैरेक्टर कैरी कर रहा है, तो those, those genes which carry genes which carry the character of to produce hormones of growth for responsible for the production of growth hormones, that genes introduced into a fertilized eggs of mice. Mice में उसे इन, इन्होंने फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया और उसके बाद देखा कि जो नेक्स्ट उसमें बहुत ज़्यादा वो आपके ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन जो है ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे होने लगा, तो उस तरह के एनिमल का वो उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया। रैट के ग्रोथ हार्मोन को उन्होंने माइस में डाल के, तो वो फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल का प्रोड्यूस करना 1981 में रिचर्ड एंड रैल्फ के द्वारा हुआ था। Now next, अब जीन का इंट्रोड्यूस करना सेल में आपका, तो अब जीन से आइए, जीन में भी डीएनए, डीएनए में nucleic acid. So the process of introducing nucleic acid into eukaryotic cells. अब हम लोग एनिमल की बात कर रहे हैं कि एनिमल, ट्रांसजेनिक एनिमल की जब बात करेंगे तो एनिमल्स में आपका यूकैरियोटिक सेल्स में हमें चेंजेस लाना है और हमें इंट्रोड्यूस करना है या अल्टर्ड करना है उसके जीन में, उनके न्यूक्लिक एसिड में। So the process of introducing nucleic acid into eukaryotic cells by non viral method. एक होता है कि थ्रू the virus आप उसको इंट्रोड्यूस करें, यहाँ पे नॉन वायरल मेथड से जब हम इंट्रोड्यूस कर देंगे किसी यूकैरियोटिक सेल में, एक आपका ये यूकैरियोटिक सेल है, इसमें हमने, हमने जीन ट्रांसफ़र किया, ठीक है। तो ये आपका तो जो ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो कहाँ से ट्रांसफ़र कर रहे हैं, यहाँ बीच में जो हेल्पर हो गया वो नॉन वायरल यानी कि विदाउट वायरस, वायरस का हेल्प नहीं लेना है यहाँ पे, ठीक है। तो विदाउट वायरस जब हम इंट्रोड्यूस करेंगे यूकैरियोटिक सेल में तो उस मेथड को कहते हैं ट्रांसफेक्शन। यहाँ दिख रहा है transfection, this one transfection, trans transfer हुआ, इन्फेक्ट कर रहे हैं उसको, उसमें, उसमें इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो ट्रांसफेक्शन।
ना the cells with foreign DNA are called transfected cells. अब जिस सेल में इंट्रोड्यूस किए ये फॉरेन डीएनए को या चेंज डीएनए को या डिजायर्ड डीएनए को, वो सेल कहलाया ट्रांसफेक्टेड सेल, ठीक है। एंड the foreign DNA, जिस डीएनए को इंट्रोड्यूस किया गया या जिस जीन को इंट्रोड्यूस किया गया वो जीन कहलाएगा ट्रांसजीन। It means कि जो फॉरेन या जो बाहर से हम लोग जो जीन को उसमें डाल रहे हैं चेंज करके, या नेचुरल जीन दूसरे एनिमल से लेके किसी दूसरे में डाल रहे हैं, आपका यूकैरियोटिक सेल में डाल रहे हैं, तो वो जीन कहलाएगा ट्रांसजीन, और जिस सेल में डाल रहे हैं वो, वो सेल कहलाएगा ट्रांसफेक्टेड सेल, और ये प्रोसेस कहलाएगा ट्रांसफेक्शन, जो पहले इधर पहले पढ़े वो ट्रांसफेक्शन कहलाएगा। नाउ आगे है transgenesis. Transgenesis. Transgenesis is the process of introducing foreign और एक्सोजीनस, फॉरेन भी बाहर का हो गया और एक्सो भी बाहर का, जीनस एक्सोजीनस सेम, फॉरेन या exogenous DNA into an animal genome. अब एनिमल के जीन में आपका इंट्रोड्यूस करना फॉरेन जीन को, जीन को या डीएनए को, वो प्रोसेस जो है ट्रांसजेनेसिस कहलाता है, ठीक है। Now thus the genetic feature of domestic animal can be improve. अब इस तरह से हम किसी एनिमल में जब हम इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं फॉरेन डीएनए को, डिजायर्ड डीएनए को, तो उस डीएनए से उसका जेनेटिक फीचर्स जो हैं वो चेंज हो जाएगा। तो ये हम लोग किस में करते हैं, डोमेस्टिक एनिमल जो हम लोग जिसको पालते हैं, जिसको अभी ना लाइव स्टॉक बोलते हैं, ये सब फार्मिंग करना, तो डोमेस्टिक एनिमल्स में वो ये सब इसके जेनेटिक फीचर्स जो हैं वो उससे इम्प्रूव कर जाएँगे। अभी बताया आगे भी पहले था कि मिल्क का प्रोडक्शन, हार्मोन सारा इधर आया आपको कि ये सारा ओल का प्रोडक्शन, उसके, उसके यूरिन, यूरिन में चेंजेस, ब्लड में चेंजेस, प्रोटीन, प्रोटीन्स हैं, फिश हैं, सारा कैटल का मिल्क प्रोडक्शन है, तो इस तरह के सारे चेंजेस आपका by the process of transgenesis genesis आपके उसके एनिमल को हम लोग उसके जेनेटिक फीचर्स को इम्प्रूव करते हैं। So the transgenic animals can be used as bioreactor. अब इस तरह से जो ट्रांसजेनिक एनिमल को अब हम लोग किस तरह जब उसको चेंज कर दिए तो उसको हम लोग बायोरिएक्टर की तरह यूज़ कर रहे हैं for large scale production of valuable recombinant chemicals. एक एक ऐसे केमिकल्स बन रहा था, एक नेचुरल केमिकल्स आपका है और उसको रिकॉम्बिनेंट, यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट मीन्स कि उसमें उस केमिकल्स में कुछ चेंजेस लाया गया, रिकॉम्बिनेंट दूसरे के भी उसमें जो है मेरिट्स को इंट्रोड्यूस कर दिया गया तो रिकॉम्बिनेंट हो गया। तो केमिकल्स, केमिकल्स तो सो ट्रांसजेनिक एनिमल इस तरह से बायोरिएक्टर का काम कर रहा है, क्योंकि उसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन, क्योंकि आप जर्सी काउ को जो देखते हैं तो क्या है ये सब, ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए फिश कल्चर आप पढ़ते हैं, आपका हनी कल्चर है, इसमें भी सारे जगह उसके जीन में चेंजेस ला के ज़्यादा से ज़्यादा हनी का फॉर्मेशन करना, ज़्यादा से ज़्यादा फ़िश का प्रोडक्शन करना, फ़िश से बहुत तरह के ऑयल्स, बाय प्रोडक्ट्स ये सब बनते हैं। आप इकोनॉमिक जूलॉजी में पढ़ेंगे ये सब कि बाय प्रोडक्ट्स फ़िश के बहुत कुछ हैं, क्रीम्स, पाउडर्स, ये सब बहुत कुछ बन रहे हैं। तो लार्ज स्केल पे जब हमें प्रोडक्शन चाहिए तो वहाँ पे आपका इसलिए से कहा जाता है कि ये बायो रिएक्टर का काम कर रहा है। देखिए recombinant chemicals such as hormones, hormones को भी आपने टू हार्मोन्स तो आपने पढ़ा भी, इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन भी आपका कि कुछ भी वायरस हमें अटैक कर रहा है तो बॉडी में वो इंटरफेरॉन का प्रोडक्शन होता है वो सेफ साइड के लिए, तो ये हमें इसका भी प्रोडक्शन अगर बाहर हो रहा है तो इंटरफेरॉन हो गया, protein etcetera. Thus manufacturing of recombinant drugs through transgenic animal is called molecular farming. और इस तरह से जो आपका री ड्रग का जो रिकॉम्बिनेंट ड्रग का जो मैन्युफैक्चर हो रहा है कि इससे एक ट्रांसजेनिक एनिमल से जो ड्रग्स बन रहे हैं तो उस तरह का मैन्युफैक्चरिंग होने को मॉलिकुलर फार्मिंग कहते हैं। फार्मिंग आप जानते हैं ऐसे फार्मिंग होता है, एनिमल्स को रखते हैं, यहाँ पे मॉलिकुलर लेवल पे हो गया, जीन के लेवल पे जब हो रहा है चेंजेस लाके तो उसको मॉलिकुलर फार्मिंग बोलेंगे। और उसको इस तरह से टेबल के फॉर्म में भी दिखा सकते हैं। देखिए ट्रांसजेनिक लाइव स्टॉक जो है, लाइव स्टॉक जो हम लोग फार्मिंग में एनिमल्स को रखते हैं उन सब वो ट्रांसजेनिक लाइव स्टॉक कहलाता है वो सब। तो उससे हमारे ये सारे प्रोडक्ट्स हैं, by products, hormones, blood, milk, इन सब का प्रोडक्शन आपका लार्ज स्केल पे इंक्रीज प्रोडक्शन, मिल्क से रिलेटेड ये सारे हो गए, मिल्क का एडिशन फार्मास्यूटिकल्स में यूज होना, एक्सट्रैक्शन में यूज होना, इस तरह से कई ब्लड्स का भी ब्लड से भी लेके एनिमल्स के ब्लड से भी बहुत तरह की दवाइयाँ वगैरह बनती हैं। तो फार्मास्यूटिकल्स में सर्कुलेटिंग पेप्टाइड्स, तो जहाँ पे ब्लड में भी कि ब्लड को आप सुनते होंगे कि ब्लड को डाइल्यूट करना है या बहुत उसका ब्लड बहुत डाइल्यूट हो गया है तो उसे थोड़ा जैसे क्या क्या कंसंट्रेट करना हो, तो इस तरह से बहुत तरह की दवाइयाँ ये सब बन रही हैं। डिजीज़ रेसिस्टेंट वाला दवा इस तरह से ब्लड से ये सब बनते हैं। हॉर्मोन्स में भी रिलीजिंग फैक्टर, न्यूरोपेप्टाइड्स, हॉर्मोन्स, इन सब का प्रोडक्शन इस लाइव स्टॉक जो है आपके ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं उनसे इनका बनना, बाय प्रोडक्ट लेदर का बनना, वूल का बनना, तो ये सब सारे आपके ट्रांसजेनिक एनिमल के ये सब अचीवमेंट है। ये सब चीज़ें उससे ज़्यादा ज़्यादा कॉमर्शियल लेवल पे प्रोड्यूस होता है। सो फिगर में लिखा है, नीचे से रीड कर रही हूँ। एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ये सारे ऑफ डोमेस्टिक लाइव स्टॉक, जितना भी डोमेस्टिक घरेलू लाइव स्टॉक है via transgenic technology, transgenic technology के थ्रू जो हो रहा है ये सारे आपके डोमेस्टिक लाइव स्टॉक से आपका इन्वेस्टिगेशन, एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन उसे यहाँ तक दिखाया गया। ठीक है, ये देखिए। चलिए हम आगे चलते हैं। Now now desired foreign genes are transferred into animal cell. अब डिज़ायर्ड जो भी फॉरेन जीन है आपका ट्रांस जीन जो है उसे हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं इनटू एनिमल सेल या एम्ब्रियोज में through virus, micro injections, targeted gene transfer methods. इस तरह से कई मेथड्स हैं जिसके थ्रू हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं और इस पे बहुत अभी वर्क भी चल रहा है। So many researchers developed several techniques to produce transgenic animals. अब इसके थ्रू बहुत सारे अभी इस पर रिसर्च का वर्क भी चल रहे हैं कि इस तरह से डिफरेंट टेक्निक को अप्लाई करके ट्रांसजेनिक एनिमल का प्रोडक्शन। अब एक एक करके हम लोग मेथड्स को देखेंगे। Now methods of methods of transgenesis. अब डिफरेंट मेथड्स हैं, कुछ ओल्ड मेथड भी हैं और न्यू मेथड भी हम लोग पढ़ेंगे कि कौन-कौन से मेथड है ट्रांसजेनिक, कैसे हम लोग डीएनए को इंसर्ट करेंगे किसी भी सेल में, इंसर्ट कर देंगे, फिर उस सेल से एम्ब्रियोज आपका तैयार हो जाएगा, तो उस तरह से ट्रांसजेनिक एनिमल्स आपका फॉर्म करेगा। तो उसके लिए डिफरेंट मेथड्स हैं। तो फर्स्ट मेथड आइए, कैल्शियम फॉस्फेट प्रेसिपिटेशन।
कैल्शियम फॉस्फेट प्रेसिपिटेशन में क्या है आपका, आप पहले बात कि आप जान लें कि डीएनए या जीन जो है वो आपके निगेटिवली चार्ज्ड होते हैं, जैसे कैटायन है आपका निगेटिवली वो चार्ज्ड है। अब क्या करते हैं कि calcium phosphate co precipitation become a popular transfection technique. ये कैल्शियम फॉस्फेट को प्रेसिपिटेशन जो है, कैल्शियम फॉस्फेट का, कैल्शियम फॉस्फेट का प्रेसिपिटेशन ये जो है बहुत ही पॉपुलर ट्रांसफेक्शन टेक्निक है। और ये इसके, इस पर वर्क इन्होंने किया, ये after Graham and Vander E B 1973 में वर्क इन एनिमल सेल पे इन्होंने वर्क किया है आपका एनिमल सेल पे ग्राहम एंड वेंडर आपका। और ये बहुत ही पॉपुलर टेक्निक था आपका ट्रांसफेक्शन के लिए कि आ, किसी सेल को फॉरेन डीएनए को उसमें इंसर्ट करने का मेथड है, उसमें कैल्शियम फॉस्फेट को यूज़ किया गया और उसका प्रेसिपिटेट बनाया गया। अब आइए देखिए किस तरह से मेथड है। सबसे पहले क्या करते हैं कि सेल जो जिस सेल से हमें डीएनए लेना है उस सेल को हम लोग डालते हैं किसमें, सस्पेंडेड, उसमें हैंग करवाते हैं। The cells are suspended, ध्यान से सम, समझ लीजिए, जिस सेल से हमें डीएनए लेना है और दूसरे सेल को इन्फेक्ट करना है, उसमें ट्रांसफ़र करना है, तो जिस सेल से लेना है डीएनए को उस सेल, उस सेल को हम लोग सस्पेंड कर रहे हैं किसमें, in a phosphate buffer and calcium chloride solution में। ठीक है, बीकर में जैसे सॉल्यूशन है कैल्शियम क्लोराइड का और साथ में फॉस्फेट बफर के सॉल्यूशन में सेल को सस्पेंड कर दिए। ठीक, क्या होगा, this leads to the formation of insoluble calcium phosphate, और इससे इनसॉल्युबल आपका कैल्शियम फॉस्फेट का ये प्रेसिपिटेट बन जाएगा। ये दोनों रिएक्ट करके फॉस्फेट और ये कैल्शियम मिलके कैल्शियम फॉस्फेट बनाया, which co precipitate with the DNA. अब ये कैल्शियम फॉस्फेट जो अंदर में आपका ये दोनों मिलके जो कैल्शियम फॉस्फेट बनाया प्रेसिपिटेट, वो क्या करेगा, ये सेल के डीएनए से जाके आपका बाइंड कर जाएगा। So co precipitates with the DNA, cell के डीएनए से जाके बाइंड कर जाएगा कैल्शियम फॉस्फेट आपका प्रेसिपिटेट आपके उससे जाके बाइंड कर जाएगा। ना the calcium phosphate DNA precipitate is added to the cells to be transfected. अब इस तरह के डीएनए को जो कैल्शियम फॉस्फेट के साथ चिपका हुआ है उसे हम लोग ऐड इंसर्ट कर देते हैं सेल्स जिसको कि हमें इन्फेक्ट करना है, जिसमें हमें डालना है उस सेल में, यूकैरियोटिक सेल में उसे उसमें हम लोग ऐड कर देंगे। सो ये जो calcium phosphate DNA precipitate is added to the cells. यहाँ देखिए थोड़ा सा इस तरह से बनाया है कि सम, कि ये डीएनए है आपका, ये निगेटिवली चार्ज्ड है और इधर आपका कैल्शियम फॉस्फेट, ये कैल्शियम फॉस्फेट जाके इसके साथ बाइंड कर गया डीएनए के साथ calcium phosphate. Complex formation of DNA with cal-, cation calcium phosphate, ये वाला फिगर कैल्शियम फॉस्फेट के साथ जाके वो बाइंड कर गया। अब इस बाइंडिंग को ही साथ में ही डीएनए के साथ जो बाइंडिंग हो गई उसको हम लोग ऐड कर देंगे to the cells to be transfected, full stop. The precipitate is taken up by the cells. अब ये सेल जिसमें हम लोग इसको ट्रांसफ़र करेंगे वो सेल क्या करेगा, कैल्शियम फॉस्फेट को वो हटा लेगा। कैस-, किस मेथड से, बाय इंडोसाइटोसिस, इनगल्फ कर जाएगा इंडोसाइटोसिस मेथड से कैल्शियम फॉस्फेट को, और उसके अंदर आपका डीएनए इंटर कर गया। And allow the transfected cells to grow in a particular medium in which non transfected cells can not survive. और उस तरह के मीडियम में पर्टिकुलर उसके लिए मीडियम है, उसमें वो ग्रो करने लगा ये ट्रांसफेक्टेड सेल्स। और वो मीडियम इस तरह का मीडियम है जो, जो कि जिसमें नॉन ट्रांसफेक्टेड सेल्स सर्वाइव नहीं कर सकता है, केवल ट्रांसफेक्टेड सेल ही सर्वाइव करे उस तरह का मीडियम कि जिसमें जिस जो जो सेल आपका नॉन ट्रांसफेक्टेड होगा वो उसमें सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, उसमें वो ग्रो ही नहीं करेगा। तो उस तरह के सेल्स होंगे जो ट्रांसफेक्टेड हो गए, और ट्रांसफेक्टेड में जब दोनों के साथ मिलके प्रेसिपिटेट के साथ उस सेल में इंटर करेगा तो वो सेल क्या करेगा, इंडोसाइटोसिस मेथड से आपका प्रेसिपिटेट को वो अपने अंदर ले लेगा और क्या कहता है डीएनए उस इंसर्ट कर गया अंदर और वो ग्रो कर जाएगा। तो ये आपका मेथड है कैल्शियम फॉस्फेट प्रेसिपिटेशन। ना नेक्स्ट मेथड है कि इस तरह से डीएनए को हम लोग इंसर्ट कर दिए दूसरे सेल में, तो ट्रांसफेक्ट कर दिए उस सेल को। नेक्स्ट मेथड है diethyl amino ethyl dextran, diethyl amino ethyl dextran method. इस, ये भी लगभग इसी तरह का मेथड है। This is one of the First chemical reagent used for transfer of nucleic acid, ये एक मेथड, ये भी एक मेथड है जिसमें न्यूक्लिक एसिड को हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं। न्यूक्लिक एसिड मीन्स कि डीएनए को ट्रांसफ़र करते हैं। और केमिकल रिएजेंट, जैसे यहाँ कैल्शियम फॉस्फेट और बफर लिया गया था, यहाँ पे केमिकल रिएजेंट जो है ये फर्स्ट ये केमिकल रिएजेंट है, इसको फर्स्ट टाइम यूज़ किया गया for transfer of nucleic acid into, into cultured mammalian cell में। क-, उसको मैमेलियन सेल में ट्रांसफ़र करने में ये केमिकल को यूज़ किया गया। So D E A E is interact and deliver D N A into cell. यहाँ भी ये देखिए नेक्स्ट मेथड, ये यहाँ भी ये डीएनए है और इसमें इसी डीएनए में ही आपका D E A E dextran को इंट्रोड्यूस कर दिया और डीएनए आपका निगेटिवली चार्ज है, यहाँ पे ये पॉजिटिवली चार्ज है, बस ये इससे अट्रैक्ट हो जाएगा, बस दोनों बाइंड कर जाएगा, बाइंड कर जाएगा। अब इस डीएनए को इसके साथ लेके सेल में ट्रांसफ़र कर दिया गया। तो इसलिए दोनों का ये डायग्राम का नीचे दोनों के लिए complex formation of DNA with cation calcium phosphate, यहाँ पे कैल्शियम फॉस्फेट के साथ, और D E A E and anion and D A E and anion, ठीक है, ये दोनों के साथ आपका ये बाइंडिंग कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन को ये शो किया है। तो ये भी आपको दिख गया, जैसे वहाँ पे फॉस्फेट के साथ, अ, कैल्शियम फॉस्फेट के साथ बाइंड किया था, यहाँ डी ए ई के साथ इंटरेक्ट करेगा and deliver DNA into cells. D E A E dextran is a cationic polymer that tightly associates with negative, negatively charged nucleic acid. और ये जो डी ए ई है, जो डेक्सट्रिन जो है, वो आपका बाइंड कर जाता है टाइटली, वो एसोसिएट होगा किसके साथ, negatively charge DNA. Negatively charge यहाँ दिखा रहे हैं, ये निगेटिवली चार्ज है, इसके साथ ये टाइटली आपका बाइंड कर जाएगा। D E A E dextran brings about DNA take up by the cells. अब जिसमें ट्रांसफ़र करेंगे वो सेल क्या करेगा, उसमें से उसको डीएनए को टेक कर लेगा, टेकअप कर लेगा, ले लेगा थ्रू इंडोसाइटोसिस। जैसे पहले वाला मेथड था वैसे ये भी इंडोसाइटोसिस, आप जानते हैं इंडोसाइटोसिस मेथड कैसे करते हैं कि जैसे सपोज करिए ये आपका सेल है, तो ये सेल इस तरह से ये इंडोसाइटोसिस अंदर, इसके अंदर वो डीएनए को इंसर्ट कर लेगा और प्रेसिपिटेट के साथ लेके उसको। तो ये दोनों मेथड आपके हो गए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग लाइपोफेक्शन पढ़ेंगे। कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो आप पर्सनली भी आप फ़ोन करके पूछ सकते हो, ओके।